नमस्ते अन्वकम बैट टू हापी होममेकिंग डिया और्गनेजर्स आइडिया शेयर करने के लिए काफ़ी सारी रिक्वेस्ट आ रही थी तो लेजिए आगया वीडियो देखें कोई भी डियाइवाई जिरोपास्ट नहीं ही होता है उसमें थोड़ा बहुत परसे हमें इन् मैं जब भी डियाइवाई वीडियो बनाती हूँ तो घर में अवेलेबल रिसोर्सस यूज करने की कोशिश करती हूँ यह सब चीज़े आज कल नॉर्मल है सब के घरों में होते हैं और अगर घर पर नहीं है तो मार्केट में इसली अवेलेबल है इत्तों साइनमस्ट करके आप थे आप ढ़नाइजर बनाएंगे एक तो वो आपके लिए कस्टम मेंड होंगे उसके साइज, हाइट, लेंद, कालर सब आपके पसक्रिण की हिसाबसे होंगे और दुसरा वो मार्केट में मिलने वाली और गनाइज़र से डेफिनितली सस्ते होंगे और गनाइज़र सक तो उसके लिए हमें चाहिए दो एंब्राइडर लूप किसे भी सिलाई के दुकान में आपको मिल जाएगी एक कार्डबूर्ड पिस, ओटिन बेट्स और नाइफ सिजरन ग्लूव सबसे पहले ये कार्बूर्ड पिस को एंब्राइडर लूप के हिसाब से कट कर लेंगे देन एक मार्बल रैपिंग पेपर से रैप कर लेंगे मार्बल पेपर यूज़ करना ही अच्छा रहेगा इससे ट्रे बहुत नैचरल दिखता है अभी एक एंब्राइडर लूप को ग्लूगान के हिल्प से बोट के साथ आटच कर देना है अब जितना स्ट्रॉंग ग्लूव यूज़ करेंगे ट्रे उतना ही स्ट्रॉंग बनेगा आप फेवी बांड यूज़ कर सकते हैं फेवी कुईक यूज़ कर सकते हैं सिनिकॉन ग्लू यूज़ कर सकते हैं मैं ग्लूगान यूज़ क्या क्योंकि ये जल्ली सूख जाते हैं अभी ये उटन बेट्स मोशच मिने पास था अक्च्छलि मोशच इस थरह का एक कार सिथ था Gaps आप अपने हिसाब से ज़ादा कम रख सकते हैं अभी ये Bits के उपर चित दूसरा इंपरारा लूप है उसे अटच कहना है और आपका DIY उड़न ट्रे रेडी हो जाएगा मैं इसे Dining टेबल के उपर यूज करने वाली हूँ मुझे एक चीस समझ में नहीं आ रही है कि मैं इसे ऐसी ही रौ रख खूँ या फिर इसके उपर उट पॉलिश लगाऊ आपका क्या राय है? कमेंट करके ज़रूर बताना ओपन शेल्फ अब जितना भी और्गनेस करके क्यों न रखे? थोड़ा बहुत चीज़े इधर उदर होने से ही मेसी लगने लगता है में लिप विजूल क्लाटर्स क्रेट होता है तो यह जगा है इधर मेरा सारी DIY के समझ रहता है और उसके साथ साथ कुछ रैंडम चीज़े भी रहता है यह जगा बहुत जल्द मेसी हो जाता है तो चैनिया इसके लिए एक और्गनेसर बनाते है हम कार्ड़ूड बॉक्स यूज़ करेंगे और मैं दो डिफरेंट तरिके से यह और्गनेसर बनाऊंगी तकि आपके पस अवेलेवल कार्ड़ूड के हिसाब से आप इसे तैयर कर सके तो कार्ड़ूड बॉक्स की यह जो ओपन साइड से उसका यह दो साइट फ्लैप हम कट कर देंगे अभी यह दो फ्लैप से जोड देंगे अभी इसे नाव हम नीचे के तरफ से कट करेंगे तो यह बॉक्स इस तरह से ओपन हो जाएगा अभी इसे कोई भी डेकॉलिटी पेपर से रैप कर ले बस मैं जो पेपर यूज़ कर रही हूँ उसे यूज़ ला करे बेकार की क्वालिटी है अभी इसे भी रैप कर लेना है बॉक्सस रेडी हो जाएगा अभी रैक को थोड़ा क्लीन कर देते हैं अभी बॉक्सस को आरेंज करना है इस तरह की ऑर्ड़नाइजर्स मार्केट में अवेलेवल नहीं है और जो है वो मेरे लिए यूसफुल नहीं है तो अभी ये बॉक्सस के अंदर में मेरी सारी चीज़े रद्दूरी ओपन रैक क्लोज हो जाएगा विज्वाद क्लाटर्स डिस्टब नहीं करेंगे इसमें से कोई भी चीज़ अक्सेस करना मुश्किल नहीं है मेरे घर में इस जगा के लिए ये परफेट और्ड़नाइजर्स है आम लविन इट नेक्स्ट और्ड़नाइजर्स के लिए हमें जरूरत पड़ेगी एक क्लोज हैंगर की और एक स्मॉल पिसब क्लोज की कपने को हैंगर के लेंध के हिसाब से सबसे पहले कट कर लेंगे अभी चाहिए रिबन अब किसे भी तरह की रसी भी यूज़ कर सकते हैं और चाहिए क्लोज क्लिप्स देखिए क्लीप में न इस तरह की एक पार्ट रहना जरूरी है जो कि नॉर्मल क्लिप्स में होता भी है अभी रिबन को इसके अंदर डालना है और फोल्ड करके कट कर लेना है अभी इस रिबन के लेंद के यह सब से बाकी सारे रिबन समय कट कर लेना है जितने क्लिप्स अपके पास है उतने रिबन जाईए अभी सभी क्लिप्स के अंदर इस तरह से रिबन डालना है अभी कप्रे को फोल्ड करके उसके साथ क्लिप्स अटच करना है कुछ इस तरह के से अभी दो कॉर्नर्स में और मिडल में चीट बटन लगाना है ज़रुरत पढ़ने से ज़्यादा भी लगा सकते है अभी इसे कोई सभी हैंगर के साथ अटच करें अब कि हैंगिंग क्लोद और्गनेजर रेडी है आप इसे ट्राविलिंग के टाइम भी करी कर सकते है एमजन पे ये अन्मुस्ट फोर हंडर्ड रूपिस में मिलती है आप इसे कपरे सुखाने के लिए यूज़ कर सकते है अलमारी में सॉक्स, हैंकीज अगनाइस करने के लिए यूज़ कर सकते है बच्चे का स्कूल आइडी कर्ट्स, सॉक्स, बेंट, हैंकीज भी अगनाइस किया जा सकता है चॉज़ इस ओल्वेज यूर्स चलिए, एक DIY मार्बल ट्रे बनाते है सारी बॉप्स, मिठाई का डबबा, कुछ भी यूज़ कर सकते है बॉक्स को स्रफ मार्बल वालपेपर से रैप करना है बस समझो हो ही गया थोड़ा और रेल बनाने के लिए दो हैंडल लगाएंगे मिरे पास दो डिसकारड़ हैंडल था, उससे ही यूज़ करेंगे फिलाल मैं ग्लूगाव से अठच कर जए हूँ बार में स्क्रूल आके सही तरीके से अठच कर दूँगी तो ये ट्रे रेडी है डाइनिंग टेबल के उपर से यूज़ कर सकते हैं लेव इन रूम में संटर टेबल के उपर भी रख सकते हैं ये पेपर वाटर्प्रूफ है और इसली क्लीन भी किया जा सकता है तो चाहे तो आप इसे कीचन में भी यूज़ कर सकते हैं कोई में सामान जब यूज़ देस लगे तो उसे फिक में से पहले आकलिस्ट एक महिने के लिए उसे घर में रखा करें इस एक महिने में अगर इस तक कोई भी ज़रूरत रिकाई कर नहीं आया तो उसे फिक दे जैसे कि ये प्लास्टिक प्रेंटेनार इसका तो लेट खराब हो गया था मैं इसे फिक में वाली थी लेकिन बाद में इसे में रस्टि और्गनैस करने के लिए यूज कर लिया इस तरह से सारी रस्टि और्गनैस फ्री हो गया ज़रुरत पढ़ने पर इसमें मिल भी जाती है और ये प्लास्टिक पेंटेनार भी यूस हो गया कभी-कभी जुगार ज़ादा यूसफुल होता है आपका क्या ख्याल है ये जो डबा है इसे में पहले ग्रॉसरी स्टोर करने के ने यूस करती थी लेकिन इसका भी लिट खरब हो गया इसलिए आजकर मैं इसे वैक्सेसरी स्टोर करने के लिए यूस करती हूँ सारे अक्सेसरी, मैनुवल, इविन ये पुराना वैक्क्यूम क्लेनर और उसका चार्जर भी मैं इसमें स्टोर करके रखती हूँ ये वैक्क्यूम क्लेकर के बारे में काफी सवाल आता है कि ये आभी तक काम करता है या नि ही चिलिए एक बड़ देख लेते हैं सी ये अभी भी काम करता है लेकिन हाँ ये जरूर ध्यान रखना कि इसका सक्षन पावार नॉर्मल ठाक्यूम जैसा नहीं है हो ही नहीं सकता तो अगर आप इसे पर्चेस करने के लिए सोच रहे हो ये चीज़ जरूर ध्यान में रखें अगर आपके पस इस तरह के डिबबे हैं तो अपन एजिलिय इसमें सांगलास और करके रख सकते है लेकिन बॉक्स के साथ इसमें स्रिफ चार संगलास ही अब स्टोर कर पाएंगे लिकिन अगर आप भी मेरी तरह संग्लासेश की शौकीन है और आपके पास भी बहुत सरे संग्लासेश है तो आपना एक ट्रिक फॉलो कर सकते हैं Old socks ले ले और उसमें संग्लासेश डाल के box में रखे संग्लासेश में scratches नहीं आएंगे और space भी save होगा देखिए इसमें 6 संग्लासेस रखनी के बाद भी काफी सारे स्पेस बचा हुआ है एक दो बॉक्स ज़रूर हैंडी रखे तकि बाहर कैरी करने में परिशानी ना हो टिकर वे कंटेनर्स कई तरीके से रियूस किया जा सकता है और अगर कंटेनर्स सिक्षिंड है तो वो और भी यूसफुल हो जाता है टिकर वे कंटेनर्स as a Jewelry Organization भी यूस किया जा सकता है मैं बहुत पहले एक Jewelry Organization वीडियो में अपके साथ ही शियर की थी एनिवे घर में फोम या थार्मो का केस्तों जरूर होगा उसे कंटेनर्स के सेक्षिंड के हिसाब से कट कर लेना है और उसमें आप अपके सारे स्टार्ड अंडेंगिल्स और गनेश करके रच सकते हैं है ना इसे ऑप्शन और भी आइडियास के लिए ये वीडियो जरूर चेक करना लिंक दिस्क्रूप्शन बॉक्स में हैं तो अच्छ लिए रच से क्टार्ड अच्छ लिए आप लेका भी तार बिए रच्छ लागे तो लागे तो पलिस गुए अजब आप सबीग थामस अब लिए था कि तो अन्ट फोग्ए लिए ने क्ना प्रेग के शंटे खने संटे अंटिन दन टेक किया लॉस अप्लो अब happy homemaking, bye-bye!